जैस्री किस्ना दोस्तों मैं हूँ नरेंदर अगरवाल और आप देख रहे हैं नरेंदर अगरवाल यूट्यूब चैनल संपुन ब्रह्मांड में देव के देव महादेव ही एक ऐसे देव हैं जो केवल जल चड़ाने मात्र से ही भक्तों पर प्रसन हो जाते हैं भगवान सीव को प्रसन करने के लिए किसी खास विसेश पूजा की आवसकता नहीं होती है और इसी लिए इसी लिए भगवान सीव को भोले नात कहा जाता है अपने भक्तों के द्वारा मन से की गई छोटी सी पूजा से भोले नात प्रसन हो जाते हैं केवल जल चड़ाने मात्र से भोले नात प्रसन हो जाते हैं तो यदि आप सावन में स्वामवार का वरत रखते हैं या फिर कभी भी स्वामवार का वरत रखते हैं तो भोले नात की इस कथा का स्रोन अवस्य करें, अवस्य सुने इस कहानी को, तो आज इस वीडियो में हम आपके साथ स्वामवार वृत की कहानी कथा शेयर करने जा रहे हैं, तो पूरा वीडियो देखिए, एक बार यदि आप इस कहानी को इस कहानी को सुनना प्रारम कर देत था, काफी धन था उसके पास, उसके पास किसी चीज की कमी नहीं थी, और वो सहुकार भगवान भोलेनात महादेव शीव का अनन्य भक्त था, सब कुछ होते वे भी उस सहुकार के पास एक कमी थी, और वो कमी थी कि उसके पास कोई पुत्र नहीं था, उसके घर में संतान की कम बाणा को लेकर इसी इच्छपा को लेकर वह सहुकार रोजाना अपने घर के नजदी की श मंदिर में जाकर एक दीपक जलाया करता था यह नियम उसका वरिसों से चला दा रहा था उ요 मैं देख रही हूं कि यह सहुकार वर्चों से आपकी आहँ कर रहा है वर्चों से आपकी सरदाभाव से पूजा कर रहा है ये साहुकार आपका अनन्य भक्त है इसको किसी बात का कष्ट है तो उसे आपको अवस्य ही दूर करना चाहिए तब भोलेनात सिव पारवती जी से कहते है हे पारवती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है इस साहुकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है और ऐसे में यदि इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान मिल जाता है तो वो केवल 12 वर्ष के आयू तक ही जीवित रहेगा इसलिए मैं इसे ये वर्दान देना नहीं चाहता हूं ये सुनने के बाद भी माता पारवती भोले नात सिव से कहती है है प्रभू आपको इस साहुकार को पुत्र का वर्दो देना ही चाहिए अन्याता भक्त आपकी सेवा पूजा क्यों करेंगे आखिर क्यों आखिर क्यों भक्त आपकी पूजा करे तो इसे वर्दान तो मिलना ही चाहिए अब माता पारवती के बार बार आग्रह करने पर भोले नात सहुकार को पुत्र प्राप्ति का वर्दान दे देते हैं लेकिन साथ ये भी कहते हैं कि ये पुत्र केवल 12 वर्चों तक ही जीवित रहेगा अब जब सहुकार ने इस वर्दान की बात सुनी और साथ में ये सुना कि पुत्र 12 वर्च तक ही जीवित रहेगा तो ऐसी स्थिति में उसे ना तो खुसी हुई और ना ही दुख हुआ वो पहले की तरह ही बोले नात की पूजा अर्चना करता रहा शीव के वर्दान से सेठानी घर्बवती हुई और नववे महीने उसे एक सुन्दर बालक की प्राप्ती हुई परिवार में एक खिलोना आ गया खुब हरसो ल्लास के साथ बालक का स्वागत किया गया चारो तरब खुसिया मनाई जाने लगी डोल धमागे जो कुछ भी साहुकार के परिवार वाले कर सकते थे उन्होंने अपनी खुसी का भरपूर इजहार किया लेकिन साहुकार पहले की तरह ही रहा उसने ना कोई खुसी प्रकट की ना कोई दुख प्रकट किया उसने बालक की 12 वर्स की आयू का जिक्र भी किसी के साथ नहीं किया केवल उसे मालूम था कि ये बालक 12 वर्सों तक ही जीवित रहने वाला है समय बीटता चला गया और जब बालक 11 वर्स की आयू का हो गया तो एक दिन साउकार और उसकी सेठानी बेठे वे थे सेठानी ने बातों ही बातों में सेठ जी से कहा कि इस बालक का विवा करना चाहिए तो साउकार ने कहा अभी कहा विवा अभी तो बालक है इसे पढ़ने के लिए हम कासी भेजेंगे इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बुलाया और मामा को बुला कर उसे कासी पढ़ने के लिए भेज दिया कहा कि इसे लेकर जाओ कासी लेकर जाओ और रास्ते में जिस भी इस्थान पर रुकना पड़े वहाँ यग्य करना ब्रामनों को भोजन करना और फिर आगे बढ़ना यानि कि जहां जहां भी तुम रुको वहां यग्य जरूर करना ब्रामनों को भोजन जरूर करना और फिर इसे आगे लेकर जाना तो मामा भھंजे निकल पड़े कासी की ओर जहां रुकते वहीं यग्य करते बढ़ते जा रहे थे रास्ते में एक दिन राजकुमारी का विवा था जिस व्यक्ति से राजकुमारी का विवा होना था वो एक आख से काना था तो उसके पिता ने जब अतिस उंदर सहुकार के बेटे को देखा तो उसके मन में आया क्यों ना इसे ही गोड़ी पर बिठा कर शादी के सारे कार ये संपन करा लिए जाए तो उन्होंने उस बच्चे के मामा से बात की और कहा की इसे थोड़े दिन के लिए यहां रखलो इसके बदले में वो उसे धेर सारा धन देंगे मामा जी राजी हो गए चलो इसके बाद सहुकार का बेटा विवाग की बेदी पर बेठा, विवाग के कार्य संपन हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुंदरी के पल्ले पर लिखा कि तेरा विवाग तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के साथ वो तुझे बेजेंगे वो तो एक आँक से काना है किया बाराद खाली ही लोट गई उधर मामा और भानिजे धीरे-धीरे कासी पहुच ही गए एक दिन जब मामा ने यग्य किया और भानिजा बहुत देर तक भाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर Grid कर देखा मामा ने देखा कि भांजे के प्राण निकल चुके थे क्योंकि भांजा बारावर्स का हो चुका था जैसे ही वो बारावर्स का हुआ उसके प्राण निकल गए अब उस बच्चे का मामा बहत परेसान हो गया लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो सारे ब्रहमन चले जाएंगे और यग्या का कार्य भी अदूरा रह जाएगा तो उसने यग्या संपन करने की सोची और यग्या संपन किया यग्या संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना सुरू कर दिया उसी समय सीव पारवती उधर से जा रहे थे तो माता पारवती ने सीव से कहा भोले नाथ से कहा हे प्रभू ये कौन रुदन कर रहा है तो भोले नाथ सीव ने कहा कि ये वही सहुकार का पुत्र है जो भोले नाथ के आसिरवात से जन्मा है और अब मर चुका है और इसी लिए उसका मामा रूदन कर रहा है तब माता पारवती कहती है हे स्वामी इसे जीवित कर दीजिये इसी जीवित कर दीजिये अन्य था इसके माता पिता के रूते रूते प्राण निकल जाएंगे बोलेनात ने कहा हे पारवती इस बच्चे की आयू इतनी ही थी सो वो भोग चुका है लेकिन माता पारवती के बार बार आग्रह करने पर बोलेनात ने उसे पुनहें जीवित कर दिया लड़का ओम नमष्शिवाय करते हुए उठ खड़ा हुआ मामा भांजे दोनों ने भोलेनात सिव को धन्यवाद दिया और अपनी नगरी की और लोट पड़े लास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उसे पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ भहुत सारा धन धान्य दिया और उसे प्राण का त्याग कर देंगे तभी लड़के के मामा ने आकर सहुकार के बेटे और बहु को आने का समाचार सहुकार को सुनाया सहुकार मामा की बात को माना नहीं उसे मालूम था कि 12 वर्ष पूरे हो चुके हैं और बच्चे का मरना निश्चित है क्योंकि सावकार को स्वपन में भोले नाज सीव ने दर्सन दिये और कहा हे भक्त मैं तुम्हारे पूजन से तुम्हारी स्रदाभाव से प्रसन हूं इसी प्रकार से जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दुख दारिद्रिय दूर हो जाएंगे और उसकी सभी मनोकामनाओ की पूर्ति अवस्य होगी जो भक्त स्वामवार का वरत रखकर इस कथा को सुनेगा उसकी सारी समस्याएं स्वतही समाथ होने लगेगी तो ये थी स्वामवार के वरत की कथा आसा है आपको ये कहानी ये कथा अच्छी लगी होगी तो बस इस वीडियो को यहीं भी राम देते हैं तो दोस्तों यह वीडियो यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो यूस्पुल लगी हो तो करपया लाइक के बटन पर जुरूर क्लिक कीजिए और यदि आप सोंबार का वरत रखते हैं तो हमेशा सोंबार के वरत वाले दिन इस वीडियो को चलाकर आ सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे नए वीडियो के अपलोट्स लगातार निरंतर मिलती रहेगी तो करपया अभी सब्सक्राइब के लाल बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ दोस्तों सब्सक्राइब करने के तुरंत बात घंटी के बटन पर भी अवस्य क्लिक कीजिए तो एक नया वीडियो एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त नरेंद्र अगरवाल फिर मिलूंगा तब तक के लिए इस्टे हैल्दी इस्टे हैपी थैंक ये फॉर वाचिंग माई वीडियो थैंक्स जै सिरी राम जै हनुमान